नमस्कार, कक्षा नौ एक्सरसाइज टू पॉइंट फाइव का क्वेश्चन नंबर थ्री, इसका हम दूसरा भाग करेंगे। उपयुक्त सर्वसमिकाएं प्रयोग करके निम्नलिखित का गुणनखंड कीजिए। हमारे पास है four y square minus four y plus one. ठीक है जी, तो सबसे पहले जैसा हमने पहले भाग में किया, हम इसको a square plus two a b plus b square यानी x square plus two x y plus y square के रूप में हम बनाएंगे। देखो कैसे बनाना है। यहां मैं सबसे पहले चाहता हूं इस प्रकार से स्क्वायर, तो यहां y है तो y bracket के अंदर लिख दूंगा, ब्रैकेट के बाहर स्क्वायर, तो y का स्क्वायर y square बन जाएगा। अब यहां मैं क्या संख्या लिखूं जिसका स्क्वायर फोर हो जाए, तो पता है टू, टू का स्क्वायर होता है फोर। इसी प्रकार से आखिरी जो टर्म है वो है प्लस वन, तो वन को मैं लिख सकता हूं वन का स्क्वायर, क्योंकि वन का स्क्वायर भी वन होता है। तो बन गया a square plus b square. अब बनाना है टू ए बी, लेकिन वो माइनस का बनाना है तो यहाँ माइनस लगा दो, टू इंटू ए, ए है ये बीच वाली रकम टू वाई, और बी, बी है ये वाला इधर वन। अब इसको करके भी देखो, ये जो रकम है क्या इसके बराबर आ रही है, माइनस माइनस दो दूनी चार गुना वाई, चार वाई गुना एक चार वाई। ठीक है, तो इसका मतलब four y square minus four y plus one को मैं इस प्रकार से लिख सकता हूं। अब ये हमारे पास एक सर्वसमिका बन गई, x square minus two x y plus y square, ये बराबर होता है x minus Y के होल स्क्वायर के। यहाँ माइनस है तो यहाँ भी माइनस होगा, x minus Y के होल स्क्वायर के बराबर। इसका मतलब यो जो मेरा क्वेश्चन था टू वाई स्क्वायर, ये ये सिर्फ कुछ नहीं है, two y square minus two into two y into one plus one का होल स्क्वायर, ये बराबर हो जाएगा x, x है two y minus minus y, y है वन, इसके होल स्क्वायर के बराबर। और ये जो है ये किसके बराबर होगा, टू वाई माइनस वन का होल स्क्वायर, मतलब two y minus one into two y minus one. ये आ गया इस four y square minus four y plus one का गुणनखंड। ठीक है बच्चों, इसका हम तीसरा भाग करके देखते हैं। तीसरा भाग है x square minus y square बटा सौ। आइए इसको थोड़ा सा हम चेंज करके देखेंगे। देखो कैसे, x का स्क्वायर यानी x का होल स्क्वायर माइनस, मैं चाहता हूं यहां भी कुछ स्क्वायर बन जाए ऐसे। अब देखो y का स्क्वायर है तो ब्रैकेट के अंदर यदि y लिख दूंगा और ब्रैकेट के बाहर स्क्वायर रहेगा तो y का स्क्वायर y square बन गया। अब नीचे मैं क्या लिखूं जिसका स्क्वायर सौ हो जाए, तो बड़े आराम से हमें पता है कि दस का स्क्वायर सौ होता है। तो अब ये हमारे पास बन गया x square minus Y बटा दस का होल स्क्वायर। तो देखो अब ये हमारे पास जो सर्वसमिका बनेगी, सर्वसमिका जो हमारे पास बनेगी वो बनेगी X square minus y square बराबर x plus y into x minus y. ठीक है बच्चों, तो अब यहां x किसके बराबर है, इसको और इसको मिलाओ, x x के बराबर है और y किसके बराबर है, देखो यहां तो है y का स्क्वायर, लेकिन यहां है y बटा दस का स्क्वायर, इसका मतलब y बराबर होगा y बटा दस के, y बराबर है y बटा दस के। ठीक है बच्चों, तो ये बराबर है x plus y into x minus y के, तो x x है x के बराबर प्लस y, y है y बटा दस के बराबर। इसी प्रकार से फिर से x minus Y, x है x के बराबर और y है बीच में माइनस का निशान, y किसके बराबर है, y बटा दस के बराबर है। तो ये हमारे पास पद था x square minus y square बटा सौ, इसको हमने एल्जेब्राइक आइडेंटिटी सर्वसमिका के आधार पर x plus Y बटा दस गुना x minus Y बटा दस हमने इसका गुणनखंड कर दिया है। उम्मीद करता हूं आपको इस वीडियो के द्वारा ये दोनों भाग दूसरा और तीसरा समझ आया होगा अच्छे से, और यदि अच्छे से समझ आया है तो प्लीज हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और इसे शेयर कीजिए। ठीक है, धन्यवाद।